हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है express each of the following as a decimal. हमें इनको किसमें करना, decimal. हमें percentage में दे रखा ट्वेंटी थ्री percentage है भाई, कितना है हमारा ट्वेंटी थ्री percentage. अब हमें इसको किसमें करना, decimal में करना। भाई जैसे हम percentage हटाएंगे, यहाँ से रिमूव करेंगे, अपॉन में क्या आ जाता, हंड्रेड आ जाता। भाई जैसे मैं इस percentage को रिमूव करता हूँ तो अपॉन में कितना आ जाता, हंड्रेड हो जाएगा। भाई इसका मतलब ये होता है कि इंटू हंड्रेड, ओके। जैसे हम इसको हटाते तो अपॉन में हंड्रेड आ जाएगा, ठीक है। जब भी हम किसी की percentage निकालते हैं, जैसे हमें फिफ्टी अपॉन हंड्रेड है, इसके percentage निकालने तो क्या आ जाएगा भाई, हंड्रेड इंटू हंड्रेड आ जाएगा। हंड्रेड से हंड्रेड कर देंगे तो कितना है, फिफ्टी परसेंट। और जैसे हम इस परसेंट को हटाए अपॉन में हंड्रेड आ जाता है, ओके। तो ट्वेंटी थ्री अपॉन हमारा क्या आ गया, हंड्रेड आ गया। भाई हंड्रेड कैसा है, हमने percentage का हटाया, ओके। इस मीन क्या, हंड्रेड में से आपके ट्वेंटी थ्री मार्क्स थे। अब मुझे इसको किसमें करना, decimal में करना। तो decimal में करने के दो तरीके, या तो आप भाई डिवाइड करो हंड्रेड से ट्वेंटी थ्री को, भाई यहाँ decimal लगेगा, यहाँ जीरो बढ़ेगा, तो हंड्रेड टू जा क्या हो जाएगा, टू हंड्रेड, यहाँ जीरो यहाँ थ्री, भाई यहाँ decimal लगा तो यहाँ एक और जीरो बढ़ जाएगा, तो हंड्रेड थ्री जा कितना हो जाएगा, थ्री हंड्रेड। तो आपका decimal टू थ्री आंसर आ जाएगा। लेकिन अगर आपको शॉर्ट में करना तो आपको देखना भाई, जैसे ये ट्वेंटी थ्री अपॉन हंड्रेड है, आपको देखना अपॉन में जीरो कितने, आप ऊपर सीधा डिजिट लिख दो, नीचे जीरो देना, वन टू, तो वन टू जितने जीरो अपॉन में होंगे उतने डिजिट गिनने आपको, वहाँ पे आपको decimal लगा लेना, ओके। ऐसे देखो भाई सेवेंटी टू percentage हटाते हैं हमारा, जैसे हम percentage को हटाएंगे कितना आ जाएगा, हंड्रेड आ जाएगा। अब देखो हमें ऊपर डिजिट लिख देने भाई, अब जीरो गिनो, वन और टू, कितने जीरो हमारे टू, तो वन और टू यहाँ पे हमारा decimal में आ जाएगा। या आप इसको डिवाइड करके भी देखो, सेवेंटी टू, तो यहाँ decimal यहाँ जीरो, हंड्रेड सेवन जो कितना हो जाएगा, सेवन हंड्रेड, जीरो ये टू, भाई decimal लगाओ तो यहाँ जीरो, वो हंड्रेड टू जा टू हंड्रेड, तो सेम हमारा आंसर आ जाएगा, ओके। ऐसे देखो भाई सिक्स परसेंट, तो सिक्स अपॉन हंड्रेड, अब डिजिट यहाँ सिक्स लिख दो, यहाँ तो दो जीरो है भाई और यहाँ डिजिट कितनी है, एक ही है। हम तो कह रहे हैं जितने जीरो हैं उतने डिजिट का आगे पॉइंट लगेगा। अब यहाँ तो डिजिट एक ही है, जीरो तो टू हो गए, तो हम क्या करेंगे, इसको दो डिजिट बनाएंगे, यहाँ पे जीरो लगाएंगे, ओके। तो वन और टू यहाँ पे हमारा decimal लग जाएगा, ओके। अब देखो भाई टेन परसेंट का मतलब है टेन अपॉन हंड्रेड, भाई दो, या तो आप जीरो से जीरो काट दो या तो सीधे टेन लिख दो आप, वन और टू, दो जीरो है, वन टू, यहाँ पे decimal लग जाएगा, ये जीरो कोई मतलब नहीं रह जाता, ओके। ये हमारा क्या हो जाए जीरो टेन, अगर ओके।
अब यहाँ देखो ये पॉइंट है, ये इस जीरो का मतलब नहीं रहता, इसका तो क्यों नहीं मतलब रहता, पर इससे हमें कोई मतलब नहीं। ओके, तो हम क्या कर सकते हैं भाई, कितना है हमारा जी thirty five point six upon में percentage हटा के हंड्रेड हो जाएगा। एक इस पॉइंट को हटाएंगे, ये भी यहाँ पे पॉइंट है हमारा, इस जब पॉइंट को हटाएंगे तो इसके बाद कितना है, एक डिजिट है तो एक जीरो नीचे आ जाएगा। अब देखो three five six one two three one two three, यहाँ पे decimal आ जाएगा हमारा। Okay, point three percent, percentage हटाते यहाँ हंड्रेड आ गए, इसको हटाएंगे तो एक और जीरो आएगा। क्यों आएगा एक ही, क्योंकि इसके बाद सिर्फ एक डिजिट है, decimal के बाद जितनी डिजिट होंगे उतने अपॉन में जीरो बढ़ेंगे, तो हमारा हो गया थ्री। अब भाई जीरो वन टू थ्री हो गया अपॉन में, यहाँ डिजिट एक, तो वन टू थ्री, हमें हर हाल में थ्री डिजिट बनाने और यहाँ पे decimal आ जाएगा। Okay, decimal decimal twenty five percent, तो ट्वेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड तो हमने लिख दिया, percentage हटा दिया। अब देखो यहाँ से जब वन टू तो दो जीरो और, देखो percentage का हंड्रेड आया और पॉइंट के बाद दो डिजिट थी तो दो जीरो और आ गए। अब देखो ये तो twenty five, one two three four, one two three four और यहाँ पे हमारा okay two thirty five upon कितना हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा भाई, two thirty five one two one two यहाँ पे आ जाएगा पॉइंट यहाँ पे। ओके।